जय हिंद, Radhe Radhe, good evening all of you. कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और आप सबकी तैयारी भी ज़बरदस्त जिंदाबाद और एकदम झकास चल रही होगी, ठीक है। तो दोस्तों, जैसे कि अभी अभी आज rrb_group_d का रिजल्ट आया है और जोन वाइज आया है। अभी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, अभी सिर्फ जोन वाइज आया है। और इस जोन में जो हम बात करने वाले हैं कटाप को लेकर के, या जो थंबनेल देख के आपको पता चला गया होगा कि ग्रुप डी ने किसको आखिर चौंका दिया। तो सबसे पहले बात ये देखो आप कि ये कहाँ का है, ये भोपाल का है। तो हम अभी इसके भोपाल का, इसके अंतर्गत भोपाल की बात करने वाले हैं कि भोपाल की कट ऑफ क्या गई है, उसके अंतर्गत जैसा भी हम आप लोग गेस कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो ग्रुप डी ने सबको चौंका दिया। जो नॉर्मलाइजेशन का उनका क्रिया प्रतिक्रिया है उसके अकॉर्डिंग हमको उन्होंने चौंका दिया। तो सबसे पहले ये देख लीजिए कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ठीक है, ministry of railway, railway recruitment board Bhopal, ये भोपाल का रिजल्ट है। और इधर दिखा category open and X S मतलब कटाप आपकी परसेंटाइल स्कोर भी दिखा रहा है इसमें नॉर्मलाइजेशन। वाह, ज़बरदस्त तरीके से नॉर्मलाइजेशन ने हमको खुश किया। नॉर्मलाइजेशन एक ऐसा पॉइंट व्यू हुआ है इस बार कि बहुत अच्छी तरीके से नॉर्मलाइजेशन होगा। स्कोर के अकॉर्डिंग जिन्होंने कम अटैम्प्ट किया था और उनके रॉन्ग कम गए हैं तो एक्यूरेसी उनकी बहुत अच्छी है, उनको बहुत फ़ायदा मिला है इस railway group D में, ठीक है। नॉर्मलाइजेशन मार्क्स को देखेंगे तो कितना अच्छा है। यू आर का जो मेरिट गया है, यू आर की मेरिट को हम चेक करेंगे सबसे पहले। चलिए, यू आर की मेरिट ये देखो भाई, भाई साहब छियानवे पॉइंट, मतलब अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा है, एक हिसाब से बहुत ज़्यादा है। नॉर्मलाइजेशन होने के बाद उनके स्कोर्स में कितनी बढ़ोतरी हुई, कितनी कटौती हुई है। एस सी का एटी सेवन गया है और एस टी का एटी थ्री गया है, O B C ninety three गया है, ठीक है, E W S seventy nine. तो सबसे अच्छा फ़ायदा और बेनिफिट किसको मिलता है? ई डब्ल्यू एस को मिलता है, ठीक है, ई डब्ल्यू एस को मिलता है। दूसरी बात, अगर उनके नॉर्मलाइजेशन मार्क्स को देखें तो पच पैंसठ बन रहे हैं और उनके एस सी के उनचास बन रहे हैं, एस टी के चौबीस चौबीस बन रहे हैं और ओ बी सी के अट्ठावन बन रहे हैं। तो नॉर्मलाइजेशन होने के बाद जो मार्क्स में इंक्रीज हुआ है उससे भी काफ़ी लोगों को राहत मिलेगी। सारे स्टूडेंट काफ़ी खुश भी हैं इसको लेकर के। तो परसेंटाइल स्कोर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा है एक हिसाब से, अस्सी, अड़सठ, उनहत्तर, उनहत्तर, ठीक है। तो ये, ये आ, बहुत अच्छा किया है कि गवर्नमेंट ने कि एक सुविधा ये दी है नॉर्मलाइजेशन की। उससे में कुछ बच्चे क्या होता है कि चालीस पैंतालीस सही कर पाते हैं और पचपन सा पचपन पचास अटैम्प्ट करते हैं, लेकिन रॉन्ग उनका चार ही पाँच रहता है, जिसके अकॉर्डिंग अगर उनके फेज में, उनके फेज में अगर उनके पाली में अगर किसी क्वेश्चन हार्ड हुए हैं तो उसके अकॉर्डिंग वो क्वेश्चन बढ़ने के चांसेस हैं, उनके नंबर बढ़ने के चांसेस हैं, ठीक है। तो और भी जिनकी अभी आने वाली है, रिजल्ट आने वाला है, उनके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं, all the best for your results, ठीक है। तो आगे हम लोग रिजल्ट की वेट कर रहे हैं। अभी कमिंग सून दिखा रहा है, सिर्फ दो ही जोन का जो है अभी तक रिजल्ट क्लियर हुआ है, वो पहला जोन है भोपाल, दूसरा जोन है गुवाहाटी, ठीक। बाकी के अभी गो सब बाकी हैं, चाहे इलाहाबाद हो, चाहे गोरखपुर हो, चाहे चेन्नई हो, चाहे छत्तीसगढ़, कुछ भी हो, तो अभी बाकी है सारे जोन का एग्जाम। और कमिंग सून तो दिखाई रहा है अभी, तो वो बहुत जल्द ही साइट पर अपलोड हो जाएगा। और जैसे अपलोड हो जाएगा आप सब तो ज़रूर पहुँचेगा। इस साइट, इस वेबसाइट को हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर देंगे, आप वहां से जा कर के चेक कर सकते हो, ठीक है। और चेक करते रहिए, कब पता नहीं कब किसका Result out हो जाए और कब किसके भाग्य के ताले खुल जाए। आज के लिए बस इतना ही। आगे की वीडियो में जो भी इन्फॉर्मेशन हो आप तक जरूर पहुंचाएंगे। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को बेल आइकन प्रेस जरूर कर लें, ठीक है। Thank you, thank you so much.